सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को ज़रूर दबाएं ये बिलकुल प्री है टाटा ने हाली में अपनी प्रीमिम हैज़बेक कार टाटा ऐल्ट्रोस को लेकर काफी खबरों में बना रहा है Tata की Altros एक लंबे इंतिजार के बाद बाद बाजार में लॉण्च होने की तयारी में है Tata की Altros BS 6 मानक और कई आदूनिक फीचर्स के साथ लॉण्च होनी है आपको बता दे कि Tata की नई प्रीमियम हैज बैग कार Tata Altros का 3 दिसम्बल 2019 को अनावरंण किया जाना है इस आयोजन को टाटा मोटर्स के शोशल मीडिया पेजो पर लाइफ स्ट्रीम किया जाएगा अल्ट्रोस के लिए प्री बुकिंग 4 दिसंबर 2019 से शुरू होने की उमीद है जबकि अधिकारिक लाउंच अगले साल जन्वरी में होने की उमीद है कार का अधिकारिक लाउंच 2020 आटो एक्सपो में भी किया जा सकता है फिर इसके डिलिवरी आटो एक्सपो के बाद मार्च में की जाएगी टाटा की अल्ट्रोस अलफेट प्लैटफॉर्म पर अधारित है इसमें आपको सलिम गिरिल और सलिम रप राउंड हैडलेंप्स मिलेंगे जिसमें मुक्के हैडलेंप के ठीक नीचे त्रिकोड ये फोगलेंट है पीछे की और में आपको अल्ट्रोस ने टेल गेट पर रेब राउंड टेल लेंप्स और गलास ब्लेक स्ट्रीम दिया गया है टार्टा की अल्ट्रोस उसकी नई आदूनिक तकनिक पर अधारित है गौर तलब है की टार्टा अल्ट्रोस को तीन इंजन विकलपों के साथ लॉंच किया जाना है जिसमें से टियागो से 1.2 लिटर 3 सिलेंडर बैटरूल इंजन लिया है और 1.2 लिटर टर्बो चार्ज पैटरूल और 1.5 लिटर डीजल इंजन शामिल है इसमें आपको पार्ट स्पीड मैन्यूल ट्रांस्मिशन को मालक के रूप में पेश किये जाने की समभावना है जबकि 140 बाद में पेश किया जा सकता है टार्टा अपनी इस कार को लेकर काफी आत्मविश्वास से भरा हुआ है वास्तफ में ये कार भी मुल्ले और फीचर्स का एक अनूठा संगम है जिससे कार निर्माताओ को काफी भरी संगम होने वाला है तो दोस्तो अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताए आपको ये टाटाल टोस कार कैसे लगी क्या आप इसको बुक करवाना पसंद करेंगे अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताए अगर आपको वीडियो पसंद आई तो बिना लाइक करें इस वीडियो को मत जाएगा आज के वीडियो का टार्चेट एकते हैं साड़े 800 लाइक का जली से साड़े 800 लाइक के टारंब сх़े को पूरा करें दोस्तों और हमारे चैनल को सपोर्ट करें हैसी ओवडियो देखने के लिए हिंदी न्यूस चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को आम आत्मी तक शेयर करें दब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों